दादी मा की बहुत ही आसान 26 बेश्ट किचन टिप्स बहुत ही कमाल के हैं जरूर सुनें नमबर एक सीता फल खाने से गुर्दों की कमजोरी दूर होती हैं नमबर दो हेल्दी स्कीन, हेल्दी हेयर और बहतर बलड सर्कुलेशन के लिए जामुन का सेवन करना चाहिए ये काफी फायदेमंद होता है, नमबर तीन चने की दाल में सौफ मिला कर खाने से जवानी हमेशा बरकरार राती है, नमबर चार चाए का अधिक सेवन करने से हड्डियां कमजोर होती है, नमबर पाच पान का पत्ता खासी और कफ की समस्या में लाबदायक होता है नमबर 6 हपते में एक बार नारियल का पानी जरूर पीए इससे सरीर गोरा होता है नमबर 7 भैस का कच्चा दूद पीने से आपको कभी भी कमरदर्द की समस्या नहीं होगी नमबर 8 पत्ता गोवी खाने से खोन की कमी दूर होती है नमबर 9 बत्वा का सेवन करने से दात और मसूडों की बिमारी ठीक होती है नमबर 10 संत्रा खाने से जोडों के दर्द में रहत मिलती है नमबर 11 तुलसी का नीमित सेवन आलश को दूर करता है नमबर 12 नहाने के बाद कानों के पिछे तेल लगाने से दिमाग तेज होता है नमबर 13 चीनी को जब चोट पर लगाया जाता है तो दर्द तुरंथ ही कम हो जाता है नमबर 14 संद्रे से भी ज्यादा केमती है संद्रे के छिलके क्या यह बात आपको पहले से पता था अगर नहीं पता था तो चलिए मैं आज आपको बताती हूं सबसे पहले आपको संद्रे के छिलके के छोटे छोटे टुकडे कर लेना है और फिर उसे 3-4 दिन तक धूप में अच्छी तरह सुखा लेना है जब यह सूख कर कड़क हो जाए यानि की अच्छे से सूख जाए तब आपको लेना है एक मिक्सर ग्राइंडर सारे सूखे वे छिलके को इसमें डालना है और इसको ग्राइंड करके इसका आपको पावडर बना कर तयार करना है इसे आप या टाइट कंटेनर में श्टोर करके रख सकते हैं या साल भर तक भी खराब नहीं होगा आप इसे गुलाब जल या दोध में मिलाकर इसक्रब या फेस पैक की तरह लगाए बहुत ही फाइदेमंद होता है ये नमबर पंधरा अमरोद खाने से अस्तन कैंसर से बचा होता है नमबर सोला करेले का जूस पीने से आखों की रोशनी बढ़ती है नमबर सत्रा चाय के साथ हल्दी खाने से इनसान की मृत भी हो शकती है नमबर अठारा रात को नीद नहीं आती बेचेनी सी रहती है बौडी दुखती भी है और टेंसन बहुत रहता है तो मैं आपको सबसे अच्छा तरीका बताती हूँ क्या करना है आपको रात को सोने से पहले एक गिलास दूध को गर्म कर लेना है दूध को गर्म करने के बाद उसमें थोड़ी सी हल्दी डाल देना है अब इसे अच्छे से उबाल लेना है उबालने के बाद उसकी अंदर एक चम्मच देशी घी डालना है यकीन करो इसे कोई दस दिन लगातार पी ले तो उसका सब तरह की बीमारियां खत्म हो जाएंगी एक तो शरीर में कोई कमजोरी नहीं रहेगी और नीद बहुत अच्छी आएगी बॉडी का अगर कोई भी मसल्स दुख रहा है तो वहारी कबरी करने में हेल्प करेगा और हल्दी तो एंटिबायोटिक होती ही है जो आपकी बॉडी को हर बीमारी से बचाती है नमबर 19 टमाटर को फ्रीज में रखने से उसका श्वाद खराब हो जाता है नमबर 20 कच्चा आम का सेवन लीवर के लिए बहुत फायदे मंद होता है नमबर 21 मूँ की बदबू की बड़ी वज़ा कब जोती है नमबर 22 शुभा सुभा आप एक गिलास गर्म पानी लेते हैं और दोपार में एक गिलास छाच या दही लेते हैं और शाम को हल्दे डाल कर एक गिलास गर्म दूध ले लेते हैं तो मैं गारंटी के साथ कह सकती हूँ कि आपका एक रुप्या भी अस्पताल में खर्च नहीं होगा नमबर 23 उड़द की डाल को पीस कर हड़ी के दर्द में लगाने से बहुत आराम मिलता है नमबर 24 शहद का इस्तिमाल करने से दिमा के कमजोरी दोर होती है नमबर 25 पपीते के छिलके रगडने से जले वे दाक का निसान धीरे धीरे मिटने लगता है नमबर 26 अजवाईन पेट के दर्द में बेहद फाइदे मंद होता है तो फ्रेंट्स आज की वीडियो में बस इतना ही हमारी या वीडियो समान जानकारी के लिए बनाई गई है अगर आपको कोई भी बिमारी है तो आप सबसे पहले डॉक्टर से सला ले फिर या नियम अपनाए फ्रेंट्स हमारी या वीडियो आपको कैसी लगी हमें जरूर बताए अगर थोड़ी से भी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए चैनल पर पहली बार आए है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद